हेलो दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जैकपूर पे आज के इस वीडियो में हम लोग क्लाश 10th का वीकली टेट 16 नौवंबर का लिए पार्ट 3 रेका रहा हैं इसके पहले भी पार्ट 1 पार्ट 2 चैनल पे अपलोड है यदि आप लो के सवाल में आपसे कहा जा रहा है कि नंकित में से कौन P classic मुद्रा का उधारण है प्लास्टिक मुद्रा कौन है को बताना है छेक है ड्राफ है credit card है यहाँ पर जो राइट पार जो होच्चा की होता है जिसमें आप अपना खुद का पैसा का इस्तेमाल करते हैं Question No.2 पे आते हैं Question No.2 में आपसे कह रहा है कि भारत में निर्णाकित में से कौन सी मुद्रा अपनाई जाती है तो आपको पता है कि भारत में कौन सा चलता है बाबू बताओ डॉलर चलेगा पाउंड चलेगा या फिर यूरो चलेगा या फिर यहां पे छूट गया है रुपिया तो राइट अंसर क्या हो जाएगा बताइए इसका रुपिया हो जाएगा Option No.4 हो जाएगा घरेलू बजार में बहुराष्ट्य कंपनियों का परवेस होना चाहिए तो जब घरेलू बजार का मतलब क्या हुआ घरेलू बजार का मतलब है जैसे कि हम लोग के आसपास मान के चले कोई मार्किट है वहां से कोई बहुराष्ट्य कंपनी जो वहां पे इन कर गई कि किसके लिए हानी कारक वह सकती है बड़े प्यमाने पर निर्माता होते हैं उनके लिए हानिका रक है सभी छोटे पएमाने उत पादक पर य rider इसका रायट आंसर हो गाँ वहां जगह सभी छोटे पैमाने पर उत पादक पर ला होगा कोई-ट्रे दोट अब किस प्रकार के देशों के पक्ष में अधिक रहा है विकास सिल देश, विकसित, गरीब या फिर इन्वेस कोई नहीं तो राइट आंसर है इसका विकसित देशों के पक्ष तीक है कोछ से नमबर 6 की बात करें तो निमनाकित में से कौन सा तत्व उत्पादकों को घरेलू बजार से बाहर वैपार करने का आउसर देता है सूचना तकनीक, सार्व भौमिक करन, बहुराष्ट कमपणियों का निवेस या फिर विदेसी, परत्यक्ष निवेस तो इसका जो राइट अंसर है, वह हो जाएगा आपका सार्व भौमिक करन, ठीक है अगला सवाल देखे, क्या है हमारा, विभिन देसों के बीच परसपर संबंद और तिवर एकिक करन की परकिरिया ही डैस है क्या है, निजी करन है, उदारी करन है, वैश्वी करन है या फिर इन में से कोई नहीं, तो राइट अंसर है आपके हो जाएगा वैश्वी करन, ओप्सन नमबर तीन कोईशन नमबर आट पे आईए, कह रहा है कि विश्व वैपार संगठन का गठन करने के लिए निमनिखित में से कौन से प्रमुक उद्देश से था, यानि किसली उसको जो है गठन किया गया था आपको बताना है, अंतराश्ट्य वैपार का उदारी करन, संपन देसों के व अब इसको हम ट्रिक से आपको याद करवा देते हैं, कह रहा है विश्व वैपार संगठन, विश्व का मतलब क्या, वर्ड वैपार संगठन, नि पूरी दुनिया में वैपार करना है आपको, ठीक है, तो अंतराश्टिय, अंतराश्टिय मतलब क्या होता है, एक होता है रा क्या याद रखिए उतारना आपको क्या करना है अपना वैपार दूसरे देशों में क्या करना है उतारना यहां से ले जाए हवाई जाए हवाई जाज में अपने वैपार को दूसरे देशों में उतारिए इस तरह से आप याद कर लेना अंतरश्टिये वैपार का उधारी करन question no.9 पर आते हैं कहरा है विस्वब आपार संगठन डैस देसों की पहल पर शुरू हुआ था विकसित विकास सिल और विकसित या फिर इन में से कोई नहीं right answer हो जाएगा विकसित ठीक है अब या विकसित जो विकसित हो जाता है जो डेबलप हो जाता है ठीक है तब ना तब ना वो अपना प्रोड़क्ट विडेसों में बेचेगा वरना फिर उसके देश मुद खुद ही जरूरत होगा तो वो फिर विडेस में क्यों भेजेगा माग ठीक है ना जिस्तर से याद कर ले ना अगला सवाल है हमारे Q chapter 10 में कहहार है विस्वर वेपार संग político का मुख्चैले कहां पे है आपको बताना है तो विस्वर वेपार संग का मुख्चैले कहा है जैनवा में है ठीक है ना याद रखियेगा Q11 में कह रहा है कि वैश्विकरन ने बड़ी संख्या में छोटे उत्पात को और सरमिकों के लिए डैस खड़ी की है इमारते, बिल्डिंग्स, चुनोतियां या फिर इन में से कोई नहीं तो इसका जो राइट अंसर है वो हो जाएगा से, बुवा से या फिर आपके गाउं के मुख्या से साहुकार से ले लेते है Q13 पर आते हैं कह रहा है डैस, दर, रिन की लागत, रिन का बोज बढ़ाती है उची ब्याज, विनिमे, रकम या फिर इन में से कोई नहीं इसका जो राइट अंसर है, वो हो जाएगा, उची ब्याज Q14 पर आता है केंदरिये सरकार की ओर से करेंसी नोट कौन जारी करता है तो केंदरिये सरकार की ओर से करेंसी नोट जो जारी करेगा भारती रिजर बैंक आफ इंडिया करेगा, याद रखना है Q15 पर आते हैं, बैंक डैस पर देने वाले ब्याज से रिन पर अधिक ब्याज लेता है निकासी, बकाया रासी, जमा रासी या फिर इन में से कोई नहीं बैंक इस पर देने वाले ब्याज से, यानि कि बैंक जितना ब्याज देता है उससे ज्यादा रीन पर अधिक ब्याज क्या कर लेता है ले लेता है यानि कि जमा रासी यानि कि आप जितना जमा करोगे तो आपको कम देगा अगर हम उससे करज ले लेंगे तो हमसे ज्यादा ले लेगा बात समझ में ही न इनी बात को यहां पर कहा जा रहा है समझ में आ गया सभी को तब आप लोग जो है SBI का full form क्या होता है आप लोग comment box में comment करकर हमें जरूर बताइए उमीद करते हैं आप लोगों को आज के वीडियो पसंद आयोगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकों को दबा लिजेगा ताकि आने वाली हार एक वीडियो का नॉटिफिकेशन आपके बुबाइल पे चला जाए मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू